नमस्कार, StudyIQ IAS हिंदी में आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं Virad Dubey और हमारा कार्यक्रम जिसमें हम चर्चा करने वाले हैं आधुनिक भारतीय इतिहास के बारे में, लगातार हम spectrum बुक की सहायता से इस पूरे के पूरे यूनिट को या पूरे के पूरा जो बुक है इसको ख़त्म करने का प्रयास करेंगे। और अभी तक इस पर तीन लेक्चर्स हो चुके हैं और तीनों पे आप लोगों का भरपूर प्रेम और स्नेह मिला है और बहुत सारे बच्चों को चीज़ें जो हैं वो समझ में भी आई हैं। लास्ट सेशन जो था उसमें उनका कहना था कि थोड़ा ज़्यादा चीज़ें समझ में आई क्योंकि उसमें थोड़ी सी हिस्ट्री में स्टोरी थी, इसलिए आपको थोड़ा ज़्यादा समझ में आया होगा, क्योंकि उसके पहले वाला जो पोर्शन है, दो पार्ट जो बने हुए थे वो बहुत स्टैटिक थे, लेकिन इम्पॉर्टेंट वो भी हैं, महत्वपूर्ण वो भी हैं, इसलिए आपको उन पर भी ध्यान देना चाहिए। चलिए सेशन की करते हैं शुरुआत, और आप लाइक शेयर और सब्सक्राइब तो कर ही, कर ही देते हैं, और जो नए स्टूडेंट हैं उनसे भी रिक्वेस्ट है कि वो भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लें एक बार, जिससे कि इस तरीके के महत्वपूर्ण जो इवेंट्स आपको मिलते हैं वो मिस ना हो। UPSC के प्रिपरेशन के अकॉर्डिंग ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चलिए शुरुआत करेंगे हम सबसे पहले जो रिवीजन करते हैं हमेशा की तरह। जैसा कि आप सब लोगों को मालूम है, ये वो दस इकाइयाँ हैं जो आपकी इस बुक में दी हुई हैं और उनके नाम हैं, जिसमें से ये जो इकाई है ये कंप्लीट की जा चुकी है। ठीक है, ये जो इकाई है ये स्रोत एवं उपागम, ये कंप्लीट किया जा चुका है। इसके बाद अगर हम देखें तो हम चर्चा कर रहे हैं यूनिट टू में। यूनिट टू में एक चैप्टर कंप्लीट हो चुका है, एक भाग कंप्लीट हो चुका है फर्स्ट चैप्टर का ही, यानी लेसन नंबर जो थ्री है, अध्याय तीन जो है, अध्याय तीन, इस अध्याय तीन का एक भाग आपने पढ़ लिया है। और इस एक भाग में हमने आपको बताया हुआ है कि यूरोपीय जो है वो किस कंडीशन में भारत की ओर आ रहे हैं, वो क्या परिस्थितियां थी जिनसे यूरोपियों को भारत आना पड़ा। और इस क्रम में मैंने आप लोगों को ये यूनिट टू में जो चीज़ें थी वो बताई थी, समझाई थी। रिवीजन के तौर पर अगर आप देखें तो हमने आपको ये वाला नहीं, ये तो आगे पढ़ेंगे हम, लेकिन ये वाला पोर्शन आपको बताया था कि किस तरीके से पंद्रहवीं और उन्नीसवीं शताब्दी के बीच में यूरोप में परिवर्तन होते हैं, व्यापारिक मार्गों को लेकर के अवरोध उत्पन्न होता है और इसकी वजह से चीज़ें नहीं डेवलप होती हैं। एक कारण मैंने और बताया था, पूंजीवाद और सामंतवाद में चेंजेस आपको देखने को मिलते हैं। सामंती प्रथा जो है वो पूंजीवादी प्रथा में परिवर्तित हो रही है। कृषि और दूसरी प्रौद्योगिकी जो है वो बहुत फल फूल रही हैं। ठीक है, इस इनफैक्ट मैंने पूंजीवाद और सामंती अर्थव्यवस्था के डिफरेंसेस भी बताए थे। फिर जो नए नए विकल्प खोजे गए यूरोपियों के द्वारा, और क्यों खोजे गए, क्योंकि इटली और कुस्तुनतुनिया वगैरह जो थी वो सब ब्लॉक्स थे इनके लिए, अरब मार्ग जो है वो इनके लिए ब्लॉक हो चुके थे, तो नए मार्गों की खोज करी गई और नए मार्गों की खोज के बारे में मैप की सहायता से मैंने आपको चीज़ें दिखाई थी, समझाई थी और बताई थी। ठीक है, तो अब हम इसके आगे बढ़ेंगे और आज ये समझने का प्रयास करेंगे कि जो यूरोपीय हैं उनमें सबसे पहले जो यूरोपीय आए वो पुर्तगाली आए, और जो पुर्तगाली आए वो पुर्तगाली किस कंडीशन में भारत आए, इसकी पूरी विस्तृत व्याख्या हमने कल के सेशन में की थी और आप लोगों को ये सेशन समझ में भी आया था। बहुत सारे प्रश्न उत्तर जो मैंने किए थे उसके आप लगातार रिप्लाई कर रहे थे, मैं देख रहा था, तो बहुत अच्छा लगा उस चीज़ को देख करके। ठीक है, तो अब हम आगे अगले पिछला जो सेशन मैंने छोड़ा था उसमें आपको बताया था कि अगला जो हम अध्याय पढ़ेंगे या अगला सेशन जब हम लाएंगे तो उसमें हम ये जानने का प्रयास करेंगे कि जिस समय पुर्तगाली भारत आए हैं उस समय भारत की क्या सिचुएशन है, भारत की स्थिति क्या है, उस समय इंडिया की सिचुएशन कैसी है। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि भाई हम ये प्लान करके चलते हैं कि हमें फला जगह जाना है, वहाँ पे ये काम करना है, इस तरह से काम करना है, तो ये तो होती है प्लानिंग। अब वो एग्जीक्यूटिव हो पाएगी या नहीं हो पाएगी जब हम उस जगह जाते हैं और वास्तविकता से उसका परिचय जब होता है। तो यहाँ पर भी हम कह सकते हैं कि पुर्तगालियों का किस्मत जो है वो जोरों पर था और जिस समय वो भारत आए हैं उस समय भारत की स्थिति ऐसी है कि पुर्तगाली जो है वो पूर्वी जो भाग है, मतलब पुर्तगालियों के हिसाब से तो भारत और भारत के आसपास के जो क्षेत्र हैं वो पूर्वी हिस्से ही हैं। तो ये एक अच्छी सिचुएशन थी जिसमें पुर्तगाली जो है वो भारत आते हैं और भारत आकर के उन्हें ऐसी सिचुएशन मिलती है कि वो उनके लिए लाभप्रद है, मतलब बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है। अब वो फायदेमंद क्यों है, उसका कारण है कि जो पुर्तगाली हैं ये भारत के दक्षिणी पश्चिमी भाग में, दक्षिणी पश्चिमी भाग में आपको मालूम है कि पहले आते हैं और यहां से सिचुएशन को समझने का वो प्रयास करते हैं। और उस समय की भारत की जो स्थिति है वो ये है कि भारत एक राष्ट्र के रूप में नहीं है। भारत जो है वो वास्तविक रूप में देखा जाए तो एक राष्ट्र के रूप में नहीं रिप्रेजेंट हो रहा है, बल्कि भारत भूमि जो है वो छोटे छोटे या बड़े बड़े राज्यों में विभाजित है या छोटे बड़े राज्यों में विभाजित है। दक्षिण भारत में कोई बड़ा साम्राज्य नहीं है। हाँ, दक्षिण भारत में हम बहमनी साम्राज्य को देख सकते हैं। बहमनी जो साम्राज्य है उस समय ये वहां पर एक्टिव है, लेकिन ये भी छोटे छोटे सामंतों में बटा हुआ है। ठीक है, इसमें भी छोटे छोटे सामंत जो हैं वो इन इन भागों को रूल कर रहे हैं इनके नाम पर। क्लियर हो रही बात? हाँ या नहीं? तो इस तरीके से ये भी कोई बहुत स्ट्रांग या बहुत मजबूत या दृढ़ जो साम्राज्य है वो नहीं है, दृढ़ता नहीं है इसमें। हाँ, थोड़ी बहुत जो पश्चिमी प्रांतों में जो दृढ़ता देखने को मिलती है वो गुजरात में देखने को मिलती है। गुजरात गुजरात में उस समय महमूद बेगड़ा, महमूद बेगड़ा जो है उसका शासन है और तुर्की साम्राज्यों के साथ इसके अच्छे संबंध हैं। तो ये मुस्लिम शासक है और दूसरे जो मुस्लिम साम्राज्य थे अरब प्रांत के आसपास के, उनके साथ इसके थोड़े ठीक ठाक संबंध थे। और यही एक चैलेंजिंग पॉइंट था अगर देखा जाए, इनिशियली अगर देखा जाए, प्रारंभिक तौर पर देखा जाए तो यही एक थोड़ा सा चैलेंजिंग पॉइंट था।
तो ये चीज आपको यहां से समझ में आती है कि भारत की स्थिति उस समय कैसी थी। इसके अलावा अगर हम कहेंगे, आप कहेंगे सर ये तो दक्षिण भारत का है, उस समय तो मुगल सल्तनत भी भारत में थी। तो मुगल सल्तनतों की अगर हम बात करें तो मुगल जो सल्तनत क्या बादशाही उनकी चला करती थी, उनका दक्षिण में प्रभाव कम था या दक्षिण में प्रभाव नहीं था। दक्षिण में ये क्या थे, अनुपस्थित थे। अनुपस्थित होने का मतलब यही है यहाँ पर कि जो जैसे औरंगजेब के समय में आप देख सकते हैं काफी बड़े विस्तार के तौर पर मुगलों को देखा जा सकता था, वो चीज यहाँ पर एब्सेंट है, वो चीज यहाँ पर नहीं है। तो जो मुस्लिम शासक हैं उनमें छोटे छोटे सामंती प्रथाएं, जैसे आप देख सकते हैं बहमनी साम्राज्य में चल रही है, गुजरात में बेगड़ा का शासन चल रहा है, इस तरीके से चला करता था। तो कोई एक सेंट्रल पावर जो थी वो नहीं थी। और इसके अलावा ये जो भारतीय शासक थे भी, भारतीय जो शासक थे भी, वो भारतीय शासकों के पास में एक विशेष चीज की कमी थी और वो कमी पुर्तगालियों का स्ट्रॉन्ग पॉइंट था, मजबूत हिस्सा था। और वो क्या था? नौसेना। अगर हम नौसेना की बात करते हैं तो उस समय भारतीय शासकों के पास में मजबूत नौसेना ना तो थी और ना ही इस तरीके की मजबूत सेना के लिए वो कोई विचार भी रखते थे, उनको उसकी कोई आवश्यकता ही, वो आपस में ही इतना लड़ने झगड़ने में व्यस्त रहते थे कि आपको यूरोप तक थोड़ी या दूसरी दूसरे प्रांतों तक थोड़ी जाना है। वो वहीं पे ही आपस में इतना लड़ते झगड़ते रहते थे, अपने साम्राज्य के विस्तार से उन्हें फुर्सत नहीं मिलती थी कि वो स्थल खंडों से ही बाहर नहीं निकल पाते थे, भले ही वो तटीय प्रांत ही क्यों ना हो। तो ये सब जो चीज़ है, ये सब जो चीज़ हैं वो पुर्तगाली व्यापारियों के लिए काफ़ी लाभप्रद साबित हुई। इसके अलावा अगर हम देखें तो एक चीज़ और थी जो पॉजिटिव थी पुर्तगालियों के लिए, वो ये थी कि पुर्तगाली, अगर हम पुर्तगाली पुर्तगालियों की जो समुद्री सेना थी या यूं कह सकते हैं समुद्री व्यवस्था जो थी या समुद्री लड़ाके जो थे, वो इस समय तक अरब समुद्री जो व्यापारी थे और उनके जो बेड़े हुआ करते थे उनसे काफी ज्यादा स्ट्रांग थे। तो हम ये कह सकते हैं कि अरब व्यापारी भी इन पुर्तगाली समुद्री व्यापारियों से पार नहीं पा पा रहे थे या उसके बराबर नहीं बैठ रहे थे। तो कहीं ना कहीं वो भी एक पॉइंट था, क्योंकि इनका साथ जो है वो गुजरात के शासकों को मिलता था, तो हो सकता था कि ये कभी हारते, लेकिन फिर भी अगर देखा जाए तो पुर्तगाली उनसे ज़्यादा स्ट्रांग थे, क्योंकि इनके पास एडवांस टेक्नोलॉजीज जो है वो जहाज और उससे संबंधित चीज़ों की आ गई थी। तो ओवरऑल अगर हम देखें तो इंडिया की सिचुएशन जो है वो पुर्तगाल के, पुर्तगाल जिस समय आया है वो एक आइडियल कंडीशन में है। उस समय जैसी सिचुएशन उसे इंडिया में चाहिए थी वैसी ही सिचुएशन उसे मिल रही, बल्कि उससे भी बढ़िया सिचुएशन मिल रही। तो बहुत बढ़िया तरीके से यहाँ पर फूल रहे हैं, फल रहे हैं। और आप लोगों को तो मैंने बताया ही था कि पुर्तगाली जो है कुछ विशेष इच्छा से भारत आए थे। वो इच्छा ही एक अभिप्रेरण का काम करती है, एक मोटिवेशन का काम करती है। तो अगर हम यहां पर यह जानने का प्रयास करें कि पुर्तगालियों के भारत आगमन का, पुर्तगाली जो थे उनके भारत आगमन के पीछे भारत आगमन के पीछे किस प्रकार का मोटिवेशन काम कर रहा था, ठीक है, किस प्रकार का मोटिवेशन काम कर रहा था। मोटिवेशन का मतलब आप इसको बोल सकते हैं अभिप्रेरण, हिंदी में क्या बोल सकते हैं, अभिप्रेरण। कौन सा अभिप्रेरण था जिसकी वजह से, कौन सी अभिप्रेरणा थी जिसकी वजह से ये भारत में आसानी से आने की चाह रख सकते थे। तो उसके पीछे कुछ इतिहास तो मैंने आपको कल बताया है, जैसे पुर्तगाली जो थे वो वेनिस से ईर्ष्या करते थे, है ना, इटली वाले, इटली का जो शहर है इटली से, और वो क्यों करते थे, क्योंकि इटली का व्यापारिक मार्गों पर एकाधिकार हो गया था, तो ये एक बड़ा कारण था। दूसरी बात, एक समय ऐसा भी आया कि अरब ने मिस्र और पर्शिया वाला जो मार्ग था उस पर सातवीं शताब्दी के आसपास अगर हम देखें तो उस मार्ग पर ऐसा कब्जा कर लिया कि यूरोप का जो सीधा संपर्क है पूर्वी देशों से वो पूरी तरीके से टूट गया। तो ये दूसरा कारण था, दूसरा मोटिवेशन था, और इन्हें चाहिए था एक नया मार्ग। और मैंने आपको बताया था कि चौदह सौ सत्तासी में, शायद कल मैंने चौदह सौ अट्ठासी बोल दिया था, तो 1488 में वो वापस चला गया। तो आप ऐसे मान सकते हैं कि 1487 में बर्थो, बर्थोलोमियो डियाज जो है वो भारत की तरफ जाता है, लेकिन वो अफ्रीका के दक्षिणी भाग में, या अफ्रीका जो था, अफ्रीका का जो दक्षिणी छोर था, दक्षिणी छोर, जिसे आप लोगों ने नाम दिया था या कल मैंने बताया था आपको, जिसे आप केप ऑफ गुड होप बोलते थे, Cape of Cape of Good Hope, ठीक है, ये जो हिस्सा था, इस हिस्से पे आने के बाद वो वापस चला गया था, लौट गया था वो, ठीक है। तो अठारह सौ सत्तासी से बर्थोलोमियो जो था वो भारत की ओर चला जरूर, लेकिन अट्ठासी में वो यहां से लिस्बन की ओर वापस चला गया। और उसके बाद चौदह सौ अट्ठानबे में, आपको मालूम है, चौदह सौ अट्ठानबे में वास्को डिगामा जो है वो भारत की तरफ निकला और उसने भारत की एक तरीके से खोज करी। तो इसके बारे में भी हमने थोड़े पॉइंट कल पढ़े थे, लेकिन जब हम इस मोटिवेशन से थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और जब ये वास्को डिगामा भारत से वापस लौटता है और यहां से लाई गई जो जो वस्तुएं थीं उसे यूरोप में साठ गुना, है ना, साठ गुना मुनाफे में जब उसको बेचता है तब जाके एहसास होता है। ये भी एक मोटिवेशन का पॉइंट है, ये भी एक तरीके से देखा जाए तो इस तरीके का पॉइंट बन रहा है कि भाई जब एक बार हम गए ही भर थे तब हमें इतना मुनाफा मिला, तो सोचो अगर हम वहां व्यापार करेंगे तो कितना ज्यादा मुनाफा मिलेगा। और इसी वजह से इसी वजह से जब ये वास्को डिगामा भारत से वापस लौटा, यानी कि वास्को जब वास्को डिगामा जब भारत से वापस लौटा तो उस समय जो पुर्तगाल का जो सम्राट था, पुर्तगाल के सम्राट ने एक काम किया। क्या किया कि पुर्तगाल के सम्राट ने ये पेट्रो अल्वारेज केब्रेल को।
भेजा भारत की ओर। तो ये जो पेड्रो है, पेड्रो अल्वरोज जो है, इसकी नेतृत्व में, ये पेड्रो अल्वरोज वही है जिसने ब्राजील की खोज करी थी, इसी के नेतृत्व में बर्थोलोमियो को भेजा गया उसी मार्ग पर जिस मार्ग पर वास्को डी गामा गया था। तो आप कहानी को समझिए, पहले बर्थोलोमियो जाता है, वो भारत तक नहीं पहुंचता है, फिर वास्को डी गामा जाता है, वो भारत तक पहुंचता है। उसके बाद बर्थोलोमियो को फिर भेजा जाता है। बर्थोलोमियो जब जाता है तो उस समय वो पेड्रो अल्वरेज के साथ जाता है और पेड्रो अल्वरेज को पुर्तगाल के सम्राट ने एक बहुत ठीक ठाक संख्या की सेना दी थी, तकरीबन तेरह जहाज दिए थे। तेरह जहाज जो है वो पेड्रो को दिए गए और साथ ही साथ बारह सौ जो नाविक थे। अब ये नाविक कह सकते हैं, व्यापारी कह सकते हैं या सैन्य समुद्री सेनानी कह सकते हैं, एक ही बात है। यानी मतलब वो कोई आम लोग नहीं है कि किसी भी बारह सौ लोगों को भेज दिया। बारह सौ लोगों को भेजा गया और केब्रल जो है वो उसी से मिलने जाता है जिससे वास्को डी गामा मिल करके आया था। और वो कौन था? वो थे, आपको मालूम है, राजा जुमोरिन, जिनसे ये मिलकर के आया था। लेकिन राजा जुमोरिन से मिलने के लिए, उसे खुश करने के लिए यहां पर एक छोटा सा पॉइंट आपको ध्यान रखना है कि बर्थोलोमियो ने एक काम किया और वो काम ये था, या यूं कह सकते हैं कि उससे मुलाकात करने के दौरान एक ऐसी सिचुएशन भी क्रिएट हुई और उसी सिचुएशन का लाभ उठा करके इसने जुमेर जुमोरिन से मिलने के लिए अरबों से युद्ध किया और अरबों से युद्ध करने के बाद, अरबों को पराजित करने के पश्चात उनके कई जहाजी बेड़ों को ला करके इनको सौंपा। किनको सौंपा? जुमोरिन को। तो उस समय तो थोड़ा सा मित्रवत व्यवहार हुआ, वास्को डी गामा भी था तो उसको भी थोड़ा सा आपने देखा था कि वास्को डी गामा का भी स्वागत किया था एक तरीके से, गुजरात के एक व्यापारी के साथ ही आया था क्योंकि, तो उस ये शुरुआती सिचुएशन है। लेकिन जब ये बात पता चलती है कि भाई ये तो व्यापार करने आए हैं, ये तो आ, अपनी सभ्यता का प्रचार प्रसार करने भी आए हैं, तमाम ऐसी सिचुएशंस बन रही हैं और अरब साथियों के साथ ये विपरीत में युद्ध लड़ सकते थे क्योंकि ये तो हिंदू राजा था और अरब के जो थे वो मुस्लिम शासक थे, तो इस तरीके से वो उपहार यहां पर देने का प्रयास करता है। कैब्रल इस चीज का भी फायदा उठाता है, कैब्रल इस चीज के भी फायदा उठाते हैं कि उसे मालूम था कि जो जुमोरिन है, आप ऐसे समझ लीजिए कि कैब्रल को इस चीज का फायदा उठाने का मौका मिल रहा है जिसमें कोचीन जो है और केनोर जो है ये आपस में लड़ रहे हैं। कोचीन और केनोर को ये पाना भी चाहता है, मुनाफा लेना चाहता है। कालीकट के राजा कौन है? कालीकट के राजा जुमोरिन है, आपको मालूम है ना। कालीकट जो है उसके राजा जुमोरिन है जिससे मिलने गया था। लेकिन इसे एक बात पता चली कि कालीकट और कोचीन के बीच में संबंध अच्छे नहीं है।
कालीकट और कोचीन के बीच में संबंध अच्छे नहीं है और इसी संबंधों का वो फायदा उठाना चाहता था, लेकिन जितना भरपूर फायदा उठाना चाहता था उतना भरपूर फायदा उसे मिला नहीं। तो भी इसने कोचीन को जो है, कोचीन के साथ साथ केन्नोर, ये दो प्रांत हैं आपको दक्षिण भारत में देखने को मिलेंगे। अभी मैप अगर आगे होगा तो मैं दिखा दूंगा। तो कोचीन और केन्नोर को ये वहां पर अपनी व्यापारिक कोठियां स्थापित करने का जो पहल है वो करता है, या वहां पर व्यापार। देखिए यहां पर व्यापारिक कोठी की अगर हम बात करें, फैक्ट्रीज की बात करें, किलेबंदी की बात करें, या अपने जो मठ हैं वो स्थापित करने की बात करें, इन सब का आशय यही है कि वो व्यापार करने आए। एक तरीके से आप ऐसा समझ लीजिए कि उस समय के लोग व्यापारी जो संस्थाएं होती थी उसी को फैक्ट्री कहा करते थे। तो फैक्ट्री, कोठी, ये सब एक ही बात है। बहरहाल जब कैब्रेल यहां से लौटा तो कैब्रेल जब वापस लिस्बन गया तो यहां भले ही वो कालीकट को पूरी तरीके से प्राप्त न कर पाया, उसके बावजूद भी उसको काफी ज्यादा मुनाफा हुआ। और इस प्रकार वास्को डी गामा और बर्थोलोमियो का आना जाना हुआ एक दो बार। इसके बाद वास्को डी गामा फिर भारत आया। अगर हम इसको फिर से एक बार देखने का, समझने का प्रयास करें तो मैंने आपको क्या बताया कि शुरुआत जो है वो इस तरीके से होती है कि बर्थोलोमियो चलता है भारत की तरफ, लेकिन पहुंचता नहीं है, अफ्रीका से वापस चला जाता है। उसके बाद वास्को डी गामा भारत की ओर आता है और यहां से चीजों को ले जाकर के वहां बेचता है, साठ गुना मुनाफा कमाता है। उसके बाद एक प्रॉपर सलीके से, तरीके से पुर्तगाल के सम्राट की सहायता से तेरह जहाज और बारह सौ नाविकों को लेकर के पेड्रो अल्वरेज के साथ बर्थोलोमियो डियाज जाता है। वो अरब से युद्ध लड़ करके इनको मनाने का प्रयास करता है। इसके अलावा कालीकट में भले ही उसको अंततः सफलता ना मिली हो, लेकिन फिर भी वो वहां पर जो कोचीन और केन्नोर का जो प्रांत है उसको पा लेता है। और इसके बाद अगला जो जो कह सकते हैं बेड़ा है वो आएगा वास्को डी गामा के साथ, फिर से वास्को डी गामा के साथ। तो वास्को डी गामा जो है वो फिर से भारत आएगा अब तकरीबन 1502 में। ठीक है, तो आपने देखा पहले चौदह सौ अट्ठानवे में आया, उसके बाद 1502 में करीब अक्टूबर के आसपास वो फिर से भारत आ रहा है और भारत में वो कालीकट आना चाह रहा है, लेकिन इस बार उसके संबंध जो है वो मित्रवत नहीं होंगे। इस बार इस बार राजा जमोरिन जो है उससे वो मित्रतापूर्ण संबंध नहीं रख पाएगा और इसी वजह से राजा जमोरिन से वो एक रिक्वेस्ट करेगा, या यूं कह सकते हैं एक संदेश भेजेगा कि आपके यहां जो जो बंदरगाह हैं या जो समुद्री बेड़े वाले जो इलाके हैं उनसे जो मुस्लिम व्यापारी हैं, मुस्लिम व्यापारी जो वहां पर हैं उन स्थानों पर, उन मुस्लिम व्यापारियों से आप अपना संबंध जो है वो तोड़ दें। ऐसा संदेश जो है वास्को डी गामा ने भेजा और ये कारण भी बन गया जिसकी वजह से वास्को डी गामा और जो जमोरिन का पहले ठीक संबंध था वो अब संबंध बिगड़ गया। क्यों बिगड़ गया? क्योंकि जमोरिन ने मुस्लिम व्यापारियों को वापस जाने से वापस भेजने वाले जो प्रपोजल था उस प्रपोजल से इनकार कर दिया कि हम नहीं भेजेंगे, हमारा काम चल रहा है, ठीक है। और इसी वजह से यहां पे एक युद्ध की स्थिति जो है वो बन जाती है। युद्ध में उस स्थिति का लाभ यहां पर भी लिया जाता है जिसमें कोचीन और कालीकट की शत्रुता को आमने सामने देखा जाता है। और कोचीन के मालाबार तट पर जाकर के वहां के राजा की सहायता से मालाबार एरिया में, कोचीन का जो मालाबार एरिया है उस कोचीन के मालाबार एरिया में ये अपनी किलेबंदी करने में सफल हो जाता है। अब फिर वही बात है, किलाबंदी करना या कोठा स्थापित करना या फिर फैक्ट्री स्थापित करना या व्यापारिक केंद्र स्थापित करना, ये सब एक ही बात है। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं कि ये किलेबंदी की जो डायरेक्ट जो नीति है वो सामने आ जाती है। इसके बाद सिचुएशंस बहुत सारी बदलती हैं। 1509 में मिस्र के जो शासक हैं वो इस चीज़ के लिए एंग्री हो जाते हैं, गुस्सा हो जाते हैं। और इस तरीके से अगर देखा जाए तो तकरीबन वहाँ पे ममूलक या ममूलुक जो शासक था वो अपने जहाजी बेड़े भेजता है। वो जहाजी बेड़े भी पुर्तगालियों द्वारा पराजित कर दिए जाते हैं 1509 में। तो वो जो वो जो मिस्र वाला जो एरिया था उसके ऊपर थोड़ी और मजबूती पुर्तगालियों की आ जाती है। उसके बाद आपको मालूम है कि 1510 पे ये लोग गोवा पर अधिकार कर ही लेते हैं। तो ये तमाम सारी सिचुएशंस जो है वन बाय वन बनती चली जाती हैं। और इन सिचुएशंस को समझने के लिए कि किस प्रकार से 1509, किस प्रकार से 1509 और किस प्रकार से 1510 में अरब व्यापारी केंद्रों और गोवा पर अधिकार किया जाता है, उसकी पृष्ठभूमि को समझने के लिए थोड़ा सा इतिहास हमें और पीछे की ओर चल करके पढ़ना होगा, ठीक है। तो उस उस पूरी टाइमलाइन को मैं यहां पर बताने का प्रयास करूंगा आपके समक्ष कि किस तरीके से ये सारे काम हुए होंगे। सबसे पहले तो मतलब ये सब सारी चीजें जो हमें जाननी है उसमें एक घटना हमें ध्यान रखनी है। तकरीबन 1505 में पुर्तगाली सम्राट जो था, यानी पुर्तगाल का जो राजा था, उसने भारत में गवर्नर को अपॉइंट करना शुरू किया। क्यों अपॉइंट करना शुरू किया? क्योंकि आप देख सकते हैं 1502 वाला जो हिस्सा था, इस 1502 वाले वर्ष में ये कंफर्म हो गया है कि अब हम व्यापार कर सकते हैं और किस तरीके से वहां पर अपनी अपने आप को स्टैब्लिश करना है, किन से किस तरीके की डीलिंग करनी है, ये सारी चीजें क्लियर हो चुकी हैं। और यही कारण है कि 1505 में स्पष्टतः पुर्तगाली सम्राट ने भारत में जो गवर्नर हैं वो नियुक्त करना शुरू कर दिए। अब जो गवर्नर नियुक्त करने शुरू किए हैं, अगर हम उसकी बात करते हैं, यहां पर देखिए पुर्तगाली साम्राज्य का विस्तार जो है वो किस तरीके से हो रहा है। अगर हम ये ध्यान रखने का प्रयास करें कि किस तरीके से पुर्तगाली साम्राज्य जो है वो फैल रहा है, तो पुर्तगाली साम्राज्य को फैलने की शुरुआत जो है वो मुख्य तौर पर अगर देखा जाए तो 1505 से हो जाती है। ये एक और बात है कि 1502 में वास्को डी गामा आता है, 1503 में अल्फ्रांजो डी अल्बुकर भी आता है, पर वो गवर्नर के तौर पर नहीं आता है। लेकिन इंपॉर्टेंट जो विस्तार है वो 1505 से शुरू होगा।
1505 में फ्रांसिस्को डी एल्मिडा, जो कि नाम आप यहां पर देख रहे हैं, ये फ्रांसिस्को डी एल्मिडा, ये जो व्यक्ति है ये गवर्नर बन करके, गवर्नर बन करके भारत आता है। और इसे कौन भेजता है? पुर्तगाली जो सम्राट है, पुर्तगाली जो सम्राट है, पुर्तगाल के जो सम्राट हैं वो भेजते हैं, पुर्तगाली सम्राट इनको भेजते हैं। और ये फ्रांसिस्को भारत में आकर के धीरे धीरे तमाम सारे जो तटीय क्षेत्र हैं और जो द्वीप समूह वाले जो एरिया हैं उनके ऊपर वो कब्जा करना शुरू करता है। जैसे अदान पे कब्जा कर लेता है, मलक्का पे कब्जा कर लेता है जो दक्षिणी पूर्वी एशिया का प्रांत है, आमुर्ज पर कब्जा कर लेता है। और इन सब चीजों की वजह से ये जो रास्ते थे इन पर पहले अरब व्यापारियों का बहुत अच्छी पैठ हुआ करती थी, तो अरब व्यापारियों का व्यापार जो है वो धीरे धीरे खराब होने लगा, वे बर्बाद हो गए। वे बर्बाद होते रहे और ये इधर से धीरे धीरे करके धीरे धीरे करके तमाम सारे राज्यों पर कब्जा करता चला गया। जैसे अजाविंदा आइलैंड है, गोवा के थोड़े से दक्षिण में ही आप देखेंगे तो अजाविंदा आइलैंड मिलेगा, कोचीन पर कब्जा कर लिया है, केनोर पर कब्जा कर लिया है, आ, तमाम सारे इस तरीके के छोटे छोटे जगहों पर उसने किलेबंदी कर ली है। आ, अगर हम इसको थोड़ा सा मैप के माध्यम से देखना चाहें तो मैं आपको यहाँ पर बताने का प्रयास करूंगा। ठीक है, थोड़ा सा मैं जूम कर देता हूं, शायद आपको तब दिख जाए। आ, बहुत ज़्यादा क्लियर मैप नहीं है, पुराने मैप है तो बहुत ज़्यादा क्लियर नहीं मिलते हैं। ये अजाविंदा आइलैंड है, ये छोटा सा आप देख सकते हैं, ये वाला, ये गोवा का प्रांत है, ये गोवा प्रांत आपको दिख रहा है, गोवा का मैप है। और गोवा के इस मैप में गोवा के थोड़ा सा दक्षिण में ही आपको यहाँ पे अजाविंदा आइलैंड मिलेगा, इस पर उसने कब्जा कर लिया। इसके अलावा मालूम है आपको कोचीन केनोर वाला जो हिस्सा है, जैसे ये कन्नूर है, यहाँ पर कोचीन है, ठीक है, तमाम इस तरीके के जो आपको मालाबार रीजन पे जो छोटे छोटे आइलैंड्स और तटीय जो क्षेत्र मिल रहे हैं उस पर यह कब्जा करते चला जाता है। और उधर जो अरब व्यापारियों के लिए जो ये आसान मार्ग हुआ करते थे, वो अरब व्यापारी हुए उनके व्यापार जो है टूटने लगते हैं, क्योंकि अरबियों को तो पहले इन लोगों ने हरा हराना शुरू कर दिया। अब हराना जरूर शुरू कर दिया, लेकिन इनकी यहां प्रेजेंस से यहां के जो शासक हैं वो पुर्तगालियों से धीरे धीरे विरोध की स्थिति में भी आना शुरू करते हैं। और अरब व्यापारी भी यही चाहते हैं कि ऐसा ही हो। वेनिस का व्यापार जो है, क्योंकि इस पर पुर्तगालियों का कब्जा हो गया था इस व्यापारिक मार्ग पर, इसलिए जो इटली का व्यापार था वो थोड़ा बहुत टूटा जरूर। तो अब आप देखिए, भारत में भी थोड़ा सा रोष उत्पन्न हो रहा है, अरब व्यापारी जो हैं वो भी, उनका भी रोष है, इटली के व्यापारी हैं उनका भी रोष है, क्योंकि उनके व्यापार वगैरह सब लगातार घट रहे थे। तो इन सब चीजों को ध्यान में रखते हुए मिस्र ने क्या किया, लाल सागर वाला जो हिस्सा था उस लाल सागर वाले हिस्से पर बहुत चाक चौबंद व्यवस्था कर दी।
कि कहीं ऐसा ना हो कि ये जो मेन समुद्री व्यापारी मार्ग है हमारा, जो अरब सागर के माध्यम से होकर के जा रहा है, मिस्र लाल सागर के माध्यम से होकर के जा रहा है, अरब को जो यूरोप से कनेक्ट कर रहा है, उस पर कहीं ये कब्जा ना कर ले। क्योंकि उस समय पुर्तगाली साम्राज्य जो था उसकी पॉलिसी ही यही थी कि एनी हाउ हिंद महासागर पर और अरब सागर पर कब्जा करा जाए। तो बदले में मिस्र के जो व्यापारी हैं या मिस्र के जो सरकार है उसने पूरा जो जो लाल सागर था उसके ऊपर अपना कब्जा कर लिया। लाल सागर भी आपने, मैंने कल दिखाया था आपको, यहाँ पर आप लाल सागर देख सकते हैं, ये वाला जो हिस्सा है ये लाल सागर है, ठीक है। और ये आप देख सकते हैं ये यहाँ पर, और ये हिंद महासागर का एरिया है। इसी को कब्जा करने की बात जो है पॉलिसी के अंतर्गत पुर्तगालीज लेकर के आ रहे हैं अपने आप को तेजी से अपने आप को फैलाने के लिए। तो स्थलीय जो जगहें हैं, क्योंकि वहां पर विरोध बढ़ रहा था, इसी वजह से देखा जाए तो यहां पर एक विशेष नीति का हमको ध्यान रखना है कि अल्फ्रांजो सॉरी फ्रांसिस्को डी अल्मीडा ने एक विशेष नीति का पालन किया जिसे कहा गया ब्लू वाटर पॉलिसी। इसे आप ब्लू वाटर पॉलिसी कह लीजिए, ब्लू वाटर पॉलिसी कह लीजिए, हिंदी में नीला जल नीति, इसी को हिंदी में नीले नीले जल नीति या नीला जल नीति कहा जाता है। इसी को शांत जल नीति भी कहते हैं, शांत जल नीति, यही शांत जल नीति भी है, ये भी हमको ध्यान रखना है। तो ये ये नीति थी क्या जो लेकर के कौन आया था? फ्रांसिस्को डी अल्मेडा लेकर के आया था। और फ्रांसिस्को डी अल्मेडा ये चाहता था कि क्योंकि आगे हमको स्थलीय मार्गों पर जो स्थलीय प्रांत हैं उन पर अपनी व्यापारिक कोठी स्थापित करनी है, स्थल पर हमारी शक्ति ज्यादा है नहीं, सैनिक ज्यादा है नहीं, स्थल पर सैनिक स्थानीय राजाओं के पास ज्यादा हैं, इसलिए हमें जल जो जल मार्ग जो हैं, बेसिकली जो अरब सागर है, अरब सागर जो है और साथ ही साथ हिंद महासागर जो है, हिंद महासागर, इस पर जो है अपने समुद्री समुद्री जो बेड़े हैं उसे स्ट्रांग करना पड़ेगा, उसे मजबूत करना पड़ेगा। और इतना मजबूत कर दिया जाए कि कोई भी व्यक्ति इस जगह की लाभ लेने के लिए हमारे सामने झुके। तो ये थी ब्लू वाटर पॉलिसी जो बहुत इंपॉर्टेंट थी। और इसी ब्लू वाटर पॉलिसी के चलते भारत के कुछ राष्ट्रों ने, मिस्र ने, तुर्की ने आपस में इस पॉलिसी की आ, कह सकते हैं कि प्रति बड़ी चिंता जताई। यार अगर ऐसा हो गया तो फिर हम व्यापार कैसे करेंगे? ये गुजरात का व्यापार कैसे अरब से होगा, अरब का व्यापार कैसे पूर्वी देशों से होगा, इन्हीं जगहों से होकर गुजरते थे। तो इन सब चीजों का एक रिजल्ट ये निकला कि जो तुर्की हैं, तुर्की शासक, तुर्की जो कि मुस्लिम शासक हैं। इसके अलावा जो मिस्र प्रांत है जिसको आज इजिप्ट कहते हैं आप, इसके अलावा जो गुजरात है, गुजरात उस समय बेगड़ा जो शासक हुआ करता था गुजरात का, वो, इन सब की जो संयुक्त सेना थी, इन सब की जो संयुक्त सेना थी, उसने इनके खिलाफ, इन समुद्री डकैतों के खिलाफ, ये डकैतों की तरह हुआ करते थे इनके सैनिक, तो इन समुद्री व्यापारी या लुटेरे या जो भी समुद्री बेड़े थे पुर्तगालियों के, इनके खिलाफ युद्ध की घोषणा करी। युद्ध हुआ और इस युद्ध को बोला गया बैटल ऑफ चौल या चौल का युद्ध। 1508 में हुए इस युद्ध में फ्रांसिस्को डी अल्मेडा की पराजय हुई और इसमें इसका बेटा मारा गया। लेकिन अगले ही वर्ष 1509 में फिर से इन्हीं संयुक्त सेनाओं के खिलाफ 1509 में अल्मीडा को, अल्मीडा को जीत हासिल हुई, यानी वो जीत गया। और इस तरीके से इसकी जो ये ब्लू वाटर पॉलिसी थी वो काफी हद तक सक्सेसफुल हुई। तो ये है पंद्रह सौ पांच में जो 1505 में जो फ्रांसिस्को डी अल्मीडा भारत आया था, उसकी पॉलिसी कुछ इस तरीके से काम आई 1509 तक। 1509 के बाद नया गवर्नर यहां पर आया और इसका नाम हुआ Albuquerque, Alfonso, Alfonso, Alfonso de Albuquerque, Albuquerque आगे लिख लो इसके, ठीक है, अल्फ्रांजो डी अल्बुकर्क। ये जो व्यक्ति है ये 1509 में गवर्नर बनकर के भारत आया, पुर्तगाली गवर्नर, गवर्नर सॉरी, ठीक है। लेकिन ये अल्बुकर्क पहले भी भारत में था, 1503 में भी ये भारत में एक तरीके से देखा जाए तो जो पुर्तगाली स्क्वाड्रन है उनका कमांडर बनकर के आया था। पुर्तगाली स्क्वाड्रन मतलब जो जहाजी बेड़ा है उसका कमांडर बनकर के 1503 में भारत आया था। और 1509 में ये वास्तविक रूप में ये गवर्नर बना और 1509 से लेकर के 1515 तक ये भारत में रहा। और यही व्यक्ति है जिसने 1510 में, 1510 में, ध्यान रखना है, इसी अल्बुकर्क ने ही 1510 में गोवा पर अधिकार किया और इस पर अधिकार करने के लिए उसने बीजापुर का जो शासक था, आप बता सकते हैं कौन था बीजापुर का शासक? नाम याद होगा शायद आपको, जल्दी से बताइए। उस समय 1510 में गोवा पर अधिकार करने के लिए अल्बुकर्क ने बीजापुर के शासक को पराजित किया था। बीजापुर का वो शासक कौन था? वो था यूसुफ आदिल शाह, ठीक है। तो यूसुफ आदिल शाह को पराजित करके उसने 1510 में गोवा पे कब्जा कर लिया। इसके बाद गोवा के आसपास के जो एरिया थे, जैसे राजौरी, नॉर्थ वाला राजौरी नहीं, वहां पर भी राजौरी और दाभोल बंदरगाह हुआ करते थे। उन राजौरी और दाभोल बंदरगाहों पर इसने क्या कर लिया, कब्जा कर लिया। राजौरी और दाभोल बंदरगाह, दाभोल, इन बंदरगाहों पर भी इसने कब्जा कर लिया और गोवा के आसपास के जो छोटे मोटे इलाके थे उस पर भी कब्जा कर लिया। और कब्जा करने के बाद एक विशेष नीति वो उसका पालन किया, और वो नीति क्या थी? विवाह की नीति। अब ये विवाह की नीति क्या है? विवाह की नीति ये है, विवाह की नीति, विवाह की नीति ये है कि भाई आप पुर्तगाल से कितने लोगों को लेकर के आएंगे भारत में, और भारत में अगर आप व्यापार करना चाहते हैं, रहना चाहते हैं, कोई साल दो साल की तो बात थी नहीं है, दस बारह साल की बात, हमेशा के लिए लोग व्यापार करने के लिए आ रहे थे। तो इसने भारत में पुर्तगालियों की आबादी बढ़ाने का ये रास्ता निकाला। विवाह की नीति वास्तविक रूप में भारत में, भारत में पुर्तगाली, पुर्तगाली आबादी बढ़ाने के उद्देश्य से, बढ़ाने के उद्देश्य से थी। अब ये बढ़ाने का उद्देश्य का मतलब क्या है? पुर्तगाल, भारत में पुर्तगाली आबादी बढ़ाने का मतलब क्या है? भाई पुर्तगाली भारत में बढ़ेंगे तभी तो उनकी संस्कृति का प्रचार होगा, तभी उनके एक, आ, जो नीतियां हैं उसका प्रचार होगा, तभी उनके धर्म का प्रचार होगा। जैसा कि आपको बताया मैंने कि ईसाई मिशनरीज जो हैं वो भी यहाँ पर आने जाने शुरू हो जाएंगे, तो सांस्कृतिक केंद्र भी स्थापित होंगे। तो गोवा में रह करके वो यही सब करना शुरू कर देता है। और गोवा में तमाम सारे, तो इसके लिए जो पुर्तगाली थे वो भारतीय स्त्रियों से विवाह करते थे, भारतीय स्त्रियों से विवाह करते थे और विवाह करके यहां पर अपनी जो जनसंख्या है वो बढ़ा रहे थे। इसीलिए धीरे धीरे देखते हैं आप कि पुर्तगाल जो है काफी हद तक, गोवा जो है वो पुर्तगाली केंद्र रहा और अंतिम तक रहा। सबसे पहले पुर्तगाली आया, आपने इतिहास में पढ़ा होगा, सबसे बाद में पुर्तगाली गए। और पुर्तगाली जो है वो जहां पर थे, गोवा में जो थे, तो गोवा आज भी जो है वो क्रिश्चियनिटी का एक तरीके से देखा जाए तो इससे वो है। और वहां पर ईसाई जो मतावलंबी हैं वो काफ़ी अच्छी संख्या में पाए जाते हैं। तो इस तरीके से यहाँ पर शुरुआत हुई है इस इन सारी चीज़ों की। पुर्तगाली सत्ता एवं संस्कृति को प्रचार प्रसार करने के लिए बेसिकली ये काम किया गया था। आगे चल करके 1515 में इसने, मतलब 1511 में कह सकते हैं, 1511 के आसपास इसने मलक्का, मलक्का जो दक्षिणी पूर्वी एशिया का एक छोटा सा आइलैंड है, मलक्का, मलक्का स्ट्रेट आपने सुना होगा, उस पर कब्जा कर लिया। ईरान की एक जगह थी कुरसुम, 1515 में कुरसुम पर इसने कब्जा कर लिया। मतलब आप देख सकते हैं तमाम जगहों पर अपनी व्यापारिक कोठियां एस्टैब्लिश कर रहा है। कुरसुम पर कब्जा कर लिया। 1515 में ही इसने हरमूज पर कब्जा कर लिया जो फारस की खाड़ी के पास हुआ करता था। लाल सागर का जो मुहाना था वहां पर एक सोकोत्रो द्वीप पड़ता था, सोकोत्रो द्वीप, सोकोत्रो द्वीप लाल सागर के मुहाने पर, लाल सागर मुहाना, यहां पर सोकोत्रो द्वीप पड़ता था, उस पर इसने कब्जा कर लिया। मतलब वो भी उन व्यापारिक मार्गों को से ब्लॉक कर देना चाहता है जो व्यापारिक मार्ग अरब और फारस वाले रास्ते से जाया करते थे और उस पर दूसरे लोगों का रास्ता, उसको पूरी तरीके से ब्लॉक करते रहता था। इसके अलावा पूर्वी, दक्षिणी पूर्वी एशिया में न सिर्फ मलक्का पर बल्कि जावा पर, थाईलैंड पर, पेगू पर, इन सब जगहों पर, दक्षिण में श्रीलंका का जो कोलंबो है, कोलंबो पोर्ट जो है, उन सब पे इसने अपना कब्जा किया। साथ ही चीन में भी आ, संचाओ द्वीप हुआ करता था, तो चीन के संचाओ द्वीप पर भी इसने वहां पर जाकर के आ, जो बस्तियां हैं वो बसानी शुरू कर दी। और इन सब चीजों को, इतने, इतने विस्तारित चीजों को ध्यान में जब रखा जाता है तो हम स्टेटमेंट निकाल सकते हैं कि अल्फ्रांजो, अल्फ्रांजो डी अल्बुकर्क, अल्बुकर्क जो है इसको भारत में, भारत में पुर्तगाली साम्राज्य का, साम्राज्य का वास्तविक संस्थापक माना जाता है। क्या माना जाता है? वास्तविक संस्थापक। यह भी हमको ध्यान रखना है क्योंकि आप देख ही रहे हैं कि इतने सारे ये कार्य कर रहा है। इसके पहले भी पुर्तगाली आए, लेकिन इसकी इंपॉर्टेंस थोड़ी सी ज्यादा हुई क्योंकि इसने बहुत बड़ी मात्रा में इस तरीके के काम किए, बहुत बड़ी मात्रा में। इनमें से कुछ प्रांत मैं आप लोगों को दिखा देना चाहता हूं, जैसे कि आप देख सकते हैं यहां पर मैप में देखिए, मैप में आप देखेंगे तो आपको यहां पर कुछ जगहें देखने को मिलेंगी शायद। ये देखिए, ये सुमात्रा है, ये इंडोनेशिया वाला, इंडोनेशिया का एक आइलैंड है सुमात्रा, ये सुमात्रा आइलैंड आपको दिख रहा है, ठीक है। इसके अलावा ये छोटा सा हॉर्न और हॉर्न ऑफ अफ्रीका के ऊपर छोटा सा सोकोत्रा आइलैंड है, जो मैंने बताया था कि लाल, ये लाल सागर है, ये लाल सागर का मुहाना है और इसी मुहाने पर सोकोत्रा आइलैंड है जिसको इसने कब्जा कर लिया। सुमात्रा पर कब्जा कर लिया, यहाँ पर जावा है, इस पर कब्जा कर लिया। मतलब बहुत सारी जगहें हैं इस तरीके से। आपको श्रीलंका तो मालूम ही है, उसको दिखाने की जरूरत नहीं है। थाईलैंड पर उसने कब्जा कर लिया, आगे आपको, ठीक है, थाईलैंड भी देखने को मिलेगा, शायद इसमें मैप में है या नहीं है, चलिए कोई बात नहीं, इतना तो आप मालूम ही है आपको थाईलैंड कहां पर है, ठीक। तो इन सब जगहों पर उसने कब्जा करना शुरू कर दिया। और इतना ही नहीं, ये विस्तार रुका नहीं, ये विस्तार आगे लगातार बढ़ता चला गया। इसके बाद आने वाले जो लोग थे उन्होंने बहुत ज्यादा प्रचार प्रसार किया। पुर्तगालियों के प्रचार प्रसार में अगर हम बात करते हैं तो हमको तकरीबन 1531 में चाउल, कुछ प्रांत में यहां पर लिख दे रहा हूं, जैसे कि आपको मैं बता दूं पुर्तगाली प्रशासन की अगर हम बात करें तो पुर्तगालियों का प्रशासन जैसे जैसे बढ़ रहा है, उस प्रशासन में हमको एक चीज ध्यान रखनी है कि चाउल जगह जो है, चाउल बंदरगाह वाला प्रांत है, 1531 पे इस पे कब्जा कर लिया इन्होंने, पुर्तगालियों ने। 1532 में द्वीप, दमन दीव वाला जो द्वीप है, 1532 में इस पे कब्जा कर लिया। देखिए धीरे धीरे, और ये बेसिकली उन जगहों पर ज्यादा कवर कर रहे हैं जिस पर, जहां पर समुद्री मार्ग जो व्यापार है का है वो ज्यादा जहां पर आ सके, तटीय प्रांत हो या आइलैंड कंट्री हो या आइलैंड्स हो, उस पर जो है ये ज्यादा जोर दे रहे हैं, ध्यान दे रहे हैं। तो 1532 पे इन्होंने द्वीप पे कब्जा कर लिया। इसी क्रम में पंद्रह सौ चौबीस में, चौंतीस में उन्होंने सालसेट पर, सालसेट या साल में ला पूरा भी बना सकते हैं आप, 1534 में इस पे कब्जा कर लिया। ये भी पॉइंट आपको ध्यान रखना है, सालसेट पे कब्जा हो गया। इसी तरीके से इसी वर्ष 1534 में ही उन्होंने बेसिन पे कब्जा कर लिया। 1534 में ही बेसिन पे कब्जा कर लिया, या बेसिन इसको बोलते हैं या बेसिन बोलते हैं, इस पे कब्जा कर लिया। और कब्जा जबरदस्त तरीके से करके वहां पर कारखाने वगैरह यानी फैक्ट्री वगैरह खोलने शुरू किए, वहां दुर्गीकरण यानी फोर्टिफिकेशन करना शुरू किया। तो ये सारी चीजें आपको देखने को मिलती है। ये पश्चिमी तटीय जो प्रांत थे उस पर किया गया। पूर्वी तटीय प्रांत और जो दक्षिण पूर्वी जो आइलैंड्स हैं उस पर भी कब्जे मैंने आपको दिखाए। कोरोमंडल तट पे अगर हम बात करेंगे तो वहां पर भी कब्जे इसके हुए। मसूलीपट्टनम, पुर्तगालियों ने मसूलीपट्टनम को भी कब्जा लिया, क्योंकि ये मसूलीपट्टनम है, इसके अलावा पुलीकट है, पुलीकट यहां पर भी कब्जा कर लिया। उसके अलावा अगर आप देखेंगे तो एक बहुत इंपॉर्टेंट जगह है नागापट्टनम। नागापट्टनम भारत के दक्षिणतम भाग में आपको मिलेगा नागापट्टनम। नागापट्टनम एक ऐसा व्यापारिक केंद्र था, नागापट्टनम एक ऐसा व्यापारिक केंद्र था जिससे जो दक्षिणी पूर्वी एशिया के, दक्षिणी पूर्वी एशिया के जो प्रांत थे, उन दक्षिणी पूर्वी एशिया के प्रांतों पर व्यापार जो है वो आसानी से वहां से होता था। अब इस चीज को अगर हम मैप में देखना चाहें तो आप देख सकते हैं, जरा देखिए इसमें से कुछ नाम है, जैसे कालीकट नाम आपको देखने को मिल रहा है, कोचीन देखने को मिल रहा है, यहां पर आप सालसेट देख सकते हैं, यहां पर बेसिन या वसीन जिसको बोला जाता है, वसीन बेसिन एक ही बात है, उस पर कब्जा कर लिया है। ये द्वीप है जिस पे कब्जा कर लिया है। ये आपको द्वीप के अलावा यहाँ यहाँ पर आपको मसूलीपट्टनम में मछलीपट्टनम आपको देखने को मिलेगा। इसके अलावा मैंने आपको एक एक जगह बताई नागापट्टनम, बिल्कुल यहां पर आपको नागापट्टनम देखने को मिलेगा, नागापट्टनम।
ठीक है, ये सब जगहों पर। इसके अलावा आगे मैं आपको बताऊंगा सेंथोम जो जगह है उस पर भी फ्रांसीसियों ने, फ्रांसीसी कह रहे हैं, पुर्तगालियों ने जो है वो कब्जा कर लिया। तो ये वो सारी जगहें हैं जहां पर वो लगातार कब्जा करते चले जा रहे थे। और ये प्रारंभिक तौर पर देखा जाए तो यूरोप को यूरोप के रिप्रेजेंटेटिव के तौर पर यही थे। यहां पर व्यापार हेतु मलक्का का पूरा प्रांत ले ही लिया गया था, मनीला वगैरह के जो रास्ते थे फिलीपींस तरफ की तरफ जो जाया करते थे, उन सब व्यापारिक मार्ग पर इन्होंने अपनी प्रभुता जो है वो स्थापित करनी शुरू कर दी। और इतना ही नहीं, ये इधर हुगली तक भी पहुंच गए। बंगाल का उस समय जो शासक हुआ करता था उसने महमूद शाह था, महमूद शाह, महमूद शाह जो बंगाल का शासक था, इसने पुर्तगालियों को दो महत्वपूर्ण जगहें दे दी, एक चटगांव, एक सतगांव। कौन कौन से? चटगांव, एक जगह दी चटगांव और एक जगह दी सतगांव। तो आप देख सकते हैं भाई पूरा दक्षिण भारत ऐसे कवर हो रहा है। और इतना ही नहीं, इधर पश्चिम, ये जो दक्षिण पश्चिमी जो आप देख सकते हैं जो एशिया के प्रांत हैं वो सब कवर हो रहे हैं, हुगली वगैरह सब कवर हो जा रहा है अच्छी तरीके से, बहुत अच्छी तरीके से। अकबर के समय में हुगली का एरिया दे दिया गया था, शाहजहां ने बुंदेल का एरिया दे दिया था व्यापार करने के लिए। और इन सब के बदले ये पुर्तगाली क्या दे रहे थे? इन सब के बदले ये पुर्तगाली भारत को दे रहे थे कार्टेज व्यवस्था। अब आप कहेंगे सर ये कार्टेज व्यवस्था क्या होती है? ये पुर्तगाली हमको दे रहे थे कार्टेज व्यवस्था। कार्टेज व्यवस्था क्या है? कार्टेज व्यवस्था, कार्टेज व्यवस्था एक ऐसी व्यवस्था है कि जैसा कि मैंने बताया कि गोवा में इनको जो है पूरा आधिकारिक तौर पे व्यापार करने का अधिकार मिल चुका था। और गोवा में जो गवर्नर था वो जितने भी हिंद महासागर है, हिंद महासागर, बंगाल की खाड़ी और अरब सागर की तरफ, अरब सागर की तरफ, इसमें बंगाल की खाड़ी नहीं लिखेंगे, अरब सागर लिखेंगे, ठीक है। इन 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 जगहों पर अगर किसी को, किसी भारतीय जो व्यापारी थे, अगर भारतीय व्यापारियों को हिंद महासागर और अरब महासागर में व्यापार करना पड़ता था जहाज के माध्यम से, तो उन्हें लाइसेंस इशू कराना पड़ता था गवर्नर से। इन्हें गवर्नर से लाइसेंस इशू कराना पड़ता था और उसके लिए इन्हें टैक्स देना पड़ता था भारतीय व्यापारियों को। आप देखिए परिस्थिति कितनी उल्टी हो गई। और यदि अगर कोई इन गवर्नर से लाइसेंस लिए बगैर इन जगहों पर ट्रेवल करता तो इनके जो समुद्री लुटेरे थे इनकी जहाज को लूट लेते थे। ना लूटने की जो कंडीशन थी वो केवल एक थी कि अगर आपके पास में इनके द्वारा दिया गया लाइसेंस या व्यापार का व्यापार का आज्ञा पत्र आज्ञा पत्र अगर मिला है तो ही आप इन जगहों पर व्यापार कर सकते थे, अदरवाइज ये इसको लूट लेते। इसको बोला जाता था कार्टे कार्टेजिंग करनी पड़ती थी। कार्टेजिंग है तो ठीक है, नहीं तो खत्म। तो कार्टेजिंग किस तरीके से लाभ पहुंचा रही थी आप देख सकते हैं, मैंने बताया आपको। अब एक प्रश्न आपके मन में और जाना चाहिए कि अगर ये इस तरीके के काम कर रहे थे तो जो भारतीय शासक थे वो क्या कर रहे थे, वो इसके खिलाफ आवाज क्यों नहीं उठा रहे थे? जैसे भारत में उस समय जो बहुत बड़ी शक्ति थी वो मुगलों की थी, वो क्या कर रही थी? बेसिकली मुगल्स जो थे वो उनके पास नौसेना थी ही नहीं, अगर मोटे तौर पर देखा जाए तो। थोड़े बहुत समुद्री जहाज हो गए वो एक अलग बात है, यानी नौसेना पर इनका ध्यान नहीं था। और दूसरे जो क्षेत्रीय जो राजा हुआ करते थे उनका भी यही हाल था, और ना ही उनके पास नौसेना थी और ना ही इस दिशा में वो प्रयत्न करते थे। तो उसी वजह से इनको बड़ी आसानी से इन सब जगहों पर अपना जो मोनोपोली है इस पूरे व्यापारिक मार्ग पर करने को मिल जाती थी। अच्छा, एक चीज यहां पर आपके दिमाग में और भी आ रही होगी कि ये लोग भारत में आकर के व्यापार करते थे, व्यापार में तमाम सारे रॉ मटेरियल्स ये लेकर के भारत से बाहर जाते थे, यूरोपीय जो बाजार है उसमें बेचते थे। तो यहां से भी खरीदने के लिए कोई एक्सचेंज, मीडियम ऑफ एक्सचेंज तो पड़ता ही है ना, कोई भी चीज रॉ मटेरियल भी खरीदेंगे तो पैसा लगेगा। तो ये कहां से लाते थे पैसा? क्या पुर्तगाली, स्पेन, अच्छा पुर्तगाल और स्पेन उस समय लगभग एक जैसा हिस्सा है, या आप स्पेनिश जो है वो पुर्तगाली के रूप में ही जाने जा रहे हैं, आप ऐसे भी मान लीजिए, इतना निकट का संबंध है। तो स्पेनिश या portuguese जो यहां आते थे, क्या वो वहां की मुद्रा यहां चलाते थे और क्या वो चलती थी? ऐसा नहीं था। वे पूरब में जब व्यापार करने आए तो अपने साथ पश्चिम से बहुत बड़ी मात्रा में सोना, चांदी, तमाम सारे बहुमूल्य हीरे, जवाहरात, ये सब लेकर के आते थे और यही चीजें ये दक्षिण के व्यापारियों को दे करके व्यापार से इनसे सामान लेकर के पूरब जाते थे। और इसी कारण धीरे धीरे पश्चिम का जो सोना था वो यहाँ पे आके इकट्ठा होने लगा। इसलिए दक्षिण भारत जो है वो धीरे धीरे सोने और चांदी से भरपूर होने लगा। आगे चल करके इसी सोने चांदी की लूट भी हुई, ये भी बात भी है। लेकिन इस तरीके से हमको यहां पर यह देखने को मिलता है। व्यापार की यदि अगर हम बात करते हैं तो व्यापार में खास तौर पे अगर हम देखें तो मालाबार रीजन जो है, मालाबार क्षेत्र से, वो ऐसा नहीं है कि सिर्फ यहाँ पे आ, मसाले वगैरह ही लेने आए थे। बेसिक पहला पर्पस तो मसाले लेने का ही था, लेकिन इसके अलावा दूसरी चीज़ों का भी वो व्यापार करते थे, जैसे दालचीनी मसालों में ही आती है हालांकि दालचीनी, हल्दी वगैरह। इसके अलावा वो चंदन वगैरह का भी व्यापार करते थे, अदरक वगैरह भी यहाँ से भेजे जाते थे, इस तरीके की चीज़ें भी थी। हाँ, सबसे ज़्यादा जिस चीज़ का व्यापार होता था वो था काली मिर्च। सर्वाधिक व्यापार, सर्वाधिक जिसका व्यापार होता था वो था काली मिर्च। और जो काली मिर्च थी ये इनको कोंकण तट से मिलती थी, कोंकण रीजन से, कोंकण, ठीक है। तो कोंकण रीजन जो है वहां से काली मिर्च का व्यापार करते थे बहुत ज्यादा मात्रा में। इसके अलावा नॉर्थ वेस्ट जो प्रोविंस था भारत का, वहां से विशेष प्रकार के टाफ्टा कपड़े, मैं यहां पर डिफरेंट कलर से लिख दे रहा हूं, टाफ्टा, टाफ्टा कपड़े, टाफ्टा कपड़े का व्यापार करते थे। एक विशेष प्रकार का ये टाफ्टा जो है वो कपड़ा हुआ करता था, उसका व्यापार करते थे। चिंट्स का व्यापार करते थे, भी कपड़ा था, चिंट्स। ये उत्तरी पश्चिमी जो भारत का हिस्सा है उससे ये इन चीजों का व्यापार करते थे, अगर वस्तुओं की बात करें तो। और यहां से चीजें तो पश्चिम की तरफ ले जा रहे हैं, वहां पश्चिम से हीरे जवाहरात के अलावा भी कुछ वस्तुएं थी जिनको यहां पे इस मार्केट में ला करके बेचते थे। बड़े बड़े नवाबों और जो दूसरे सामंत थे उनके द्वारा इसको खरीदा जाता था, जैसे कि गुलाब जल, मूंगा, पारा, सिंदूर जो कि भारत में बहुत ज्यादा जिसकी डिमांड थी, तांबा इत्यादि ये सब, और कुछ मात्रा में वो वहां से ढले हुए सिक्के भी ला करके इस जगहों पर बेचा करते थे। तो ये बेसिक पॉइंट जो हैं वो आपको मेरे ख्याल से पता चले होंगे कि किस तरीके से पुर्तगाली जो है वो यहां पर किन किन चीजों का व्यापार करते थे, कहां कहां से क्या क्या चीजें लेकर के आते और कौन कौन सी चीजें वो यहां से लेकर के भी जाते थे। ये मैंने बोला है, आप इसको बाद में जब नोट करिएगा, नोट्स बनाइएगा, तो नोट्स के समय में इस पर्टिकुलर जगह पर आकर के फिर से सुनिएगा और सुन करके लिख लीजिएगा। हाँ, अब यहां पर अगर हम थोड़ा सा प्रशासन की बात करें तो प्रशासन में विशेष चीजें हमको कुछ देखने को मिलेंगी। प्रशासन में कुछ विशेष चीजें क्या देखने को मिलेंगी, जरा उस पर, उसके ऊपर चर्चा कर लें एक पल के लिए। देखिए, प्रशासन की अगर हम बात करें तो प्रशासन में कुछ चीजें देखने को मिलेंगी। इनका प्रशासन कैसा था, इनका एडमिनिस्ट्रेशन कैसा था। जैसे कि आपने शुरुआत में सुना कि पुर्तगाली गवर्नर कुछ भारत आए, तो भारत में सबसे बड़ा जो प्रशासन की इकाई थी, जो मुखिया था इनका, जो चीफ हुआ करता था प्रशासन का, प्रशासनिक सबसे बड़ा अधिकारी, सबसे बड़ा जो हुआ करता था, उसे आप वायसराय बोलते थे। आप वायसराय बोल दीजिए या फिर वही गवर्नर है।
उसी को आप गवर्नर कहते थे। और ये वायसराय या गवर्नर भारत में तीन वर्ष के लिए अपॉइंट होते थे और इसके इस तीन वर्षों में इनकी सहायता के लिए इनके लिए एक सचिव भी होता था। तो एक सचिव की सहायता से ये तीन वर्षों के लिए हर बार यहां पर एक वायसरायज वगैरह आया करते थे। और ऐसा नहीं है उसके बाद ये यहां नहीं रहेंगे, रह सकते थे। उसके बाद जो गवर्नर्स की जो कार्यपालिका हुआ करती थी, जो काउंसिल हुआ करती थी, उस काउंसिल में सदस्य के तौर पर ये बाद में काम कर सकते थे। तो एक तो हमने आपको बताया यहां पर वायसराय, प्रशासन में एक इकाई ये थी। एक और महत्वपूर्ण इकाई थी प्रशासन की या फिर इनके प्रणाली को दुरुस्त रखने की, जिसको बोलते थे वडोर दा फजेंडा। वडोर दा फेजेंडा, ठीक है, वडोर दा फेजेंडा, ये एक विशेष प्रकार का अधिकारी होता था। अब कभी भी जब इनको व्यापार करना होता था समुद्र से या कहीं पर आक्रमण या सैन्य फौज फौज वगैरह भेजनी पड़ती थी, तो जो नौसेना इनकी थी, नौसेना का जो पूरा का पूरा इनका नौसेना का जो बेड़ा हुआ करता था, उस नौसेना बेड़े को भेजने की जो जिम्मेदारी थी, नौसेना बेड़े को भेजना, इसकी जो जिम्मेदारी थी वो इस वडोर द फर्जेंडा की थी, या वडोर द फर्जेंडा ये एक पोस्ट था, एक अधिकारी था, उसकी जिम्मेदारी। इसके अलावा जितने भी कार्गो के कार्य हुआ करते थे, क्योंकि व्यापारी थे तो जो भी कार्गो के काम है, शिपिंग एंड कार्गो वाले जो काम है वो, इसके अलावा रेवेन्यू से रिलेटेड जो काम है, राजस्व, एक महत्वपूर्ण राजस्व अधिकारी के तौर पर जाने जाते थे, कार्गो अधिकारी के तौर पर जाने जाते थे, नौसेना अधिकारी, ये सारी जिम्मेदारी जो है वो इनके ऊपर डाली जाती। इसके अलावा एक और प्रशासन में महत्वपूर्ण इकाई थी जिसका नाम था कैप्टन, जिसे आप कैप्टन बोलते थे। कैप्टन का काम इनके प्रशासन में क्या होता था, महत्वपूर्ण ढंग से अगर हम देखें तो कैप्टन जो है वो जितने भी इनके व्यापारिक कोठियां थीं, व्यापारिक केंद्र जितने भी थे, जिन्हें आप जिन्हें आप व्यापारिक फैक्ट्रियां कह सकते हैं, फैक्ट्रियां ये जो थी, इन सारे फैक्ट्रियों की निगरानी करता था, निगरानी, ठीक है, इन सारे फैक्ट्रियों की ये क्या करता था, निगरानी करता था, यानी कि किला नियंत्रक अधिकारी आप इसको कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं, किला नियंत्रक अधिकारी, ये एक तरीके से किला नियंत्रक अधिकारी था, ठीक है। तो आपको पूरा का पूरा गवर्नर्स का ये समझ में आ रहा होगा कि इनका प्रशासन जो है वो कैसे चलता था इन पुर्तगालियों का। अब इन प्रशासन अधिकारियों में आपने देखा कि जो सबसे बड़ी पोस्ट है वो पोस्ट कौन सी है, वो पोस्ट है वायसराय की। और दो वायसराय या दो गवर्नर्स मैंने आपको शुरुआत में बताए, लेकिन एक गवर्नर का नाम मैं आपके समक्ष और लेना चाहूंगा जो कि इन सब में सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण भी हो सकता है।
ठीक है, वो गवर्नर कौन है उसका नाम मैं आपको यहां पर दिखा देता हूं, वो है नीना दी कुन्हा, नीनो द कुन्हा। ये सबसे इंपॉर्टेंट गवर्नर्स में से एक है। पंद्रह सौ उनतीस के अंतिम महीनों में, तकरीबन नवंबर दिसंबर के आसपास में, अंत में ये भारत में पुर्तगाली गवर्नर बन के आया था। पंद्रह सौ उनतीस में भारत में पुर्तगाली गवर्नर बनकर आया और यही वो व्यक्ति है। अगर हम नीनो दी कुन्हा की बात करते हैं तो इसको हम डिफरेंट कलर से यहीं पर लिख दे रहे हैं जिससे कि आपको आसानी से दिख जाए। नीनो दी कुन्हा जो है यही वो व्यक्ति है जिसने गोवा को, गोवा को औपचारिक रूप से औपचारिक राजधानी बनाया। राजधानी किसकी? पुर्तगालियों की। तो पुर्तगालियों की जो औपचारिक राजधानी जो गोवा हुई उसे बनाने का काम नीनो दा कुन्हा ने किया है। ये चीज आपको यहां पर बहुत इंपॉर्टेंटली ध्यान रखनी है। इससे पहले जो राजधानी हुआ करती थी वो राजधानी कोचीन थी, तो कोचीन से इसने कैपिटल को ट्रांसफर किया था। ध्यान रखने रखेंगे, कोचीन से, कोचीन से राजधानी को क्या किया, गोवा जो है स्थानांतरित किया, और तब से इनकी राजधानी गोवा ही रही। ये जो गोवा नीचे लिखा हुआ है, इसने ही राजधानी को गोवा बनाया या गोवा को अपनी राजधानी बनाया। और इसके बाद जो है तमाम सारे जो प्रांत हैं उसको इसने जीतना शुरू। मैंने आपको बेसिन द्वीप बताया था, उस पर कब्जा किया गया था पंद्रह सौ चौंतीस में, वो इसी के समय में हुआ था। इस इतना ही नहीं, इसने पूरब में भी अपना एक मुख्यालय बनाया, पूर्वी मुख्यालय। पूर्वी मुख्यालय जो है बनाया था इसने हुगली को। हुगली को इसने अपना पूर्वी मुख्यालय बनाया बंगाल में। हुगली को इसने अपना पुर्तगाली वहां पर बस्ती स्टैब्लिश करी, वहां पर बंगाल में जाकर के, जिससे कि बंगाल में जो पुर्तगालियों की संख्या है वो बढ़े। तो ये चीज भी हमको यहां पर ध्यान रखना चाहिए। खैर, तो नीनो दो कुन्हो के बारे में मैंने आपको बताया। नीनो दो कुन्हो जो है वो इस काम के लिए बेसिकली बहुत ज्यादा जाना जाता है, इसलिए आपको इसको ध्यान रखना है, ठीक है। बाकी आगे कुछ और पॉइंट्स हैं जो हम यहाँ पर डिस्कशन करेंगे, और वो पॉइंट्स क्या हैं कि किस तरीके से ये जो पुर्तगाली थे, ये जो पुर्तगाली हैं, इन्होंने आ, किस तरीके से भारतीय शासकों पर अपना या भारतीय शासकों के साथ इनके कैसे संबंध रहे। पुर्तगाली और भारतीय शासक, भारतीय महत्वपूर्ण जो भारतीय शासक थे उनके संबंध कैसे थे इनिशियली, शुरुआत के, प्रारंभ के, क्योंकि आगे जो है इसके बाद आप देखेंगे दूसरे व्यापारी जो हैं वो भी आने शुरू हो जाएंगे यूरोप से। तो यहां पर एक छोटा सा पॉइंट मैं आपको बताना चाहता हूं।
शुरुआत में अगर हम बहादुर शाह की बात करते हैं, जो कि गुजरात का उस समय शासक था, 1536 के आसपास इसकी हुमायूं से जो है, जो उस समय मुगल बादशाह हुमायूं हुआ करते थे, वो हुमायूं इसके साथ युद्ध करने के लिए आया। और हुमायूं जब इसके पास में आया, इस बहादुर शाह के पास में, तो हुमायूं से संघर्ष के दौरान ही, इसी हुमायूं से संघर्ष के दौरान ही 1534 में जो है इसी बहादुर शाह ने, जो गुजरात का शासक था, इसी बहादुर शाह ने जो बेसिन द्वीप है वो सौंप दिया। ठीक है, कौन सा द्वीप? बेसिन। बेसिन द्वीप जो है वो सौंप दिया किसको? पुर्तगालियों को। पुर्तगाली जो है, पुर्तगालियों की यहां पर एक कोठी हो गई, इसलिए कि वो पुर्तगालियों की सहायता लेकर के हुमायूं के खिलाफ जा सके। हुमायूं कमजोर पड़ गया और तकरीबन 1536 में जो है वो यहां से वापस चला गया। 1536 में जब हुमायूं यहां से वापस गया तो उससे पहले एक चीज और, एक तो बेसिन द्वीप गया, उसके अलावा द्वीप जो जगह है, द्वीप, ये भी जो है मैंने आपको बताया कि कब्जे में आ गया था या दे दिया था, इसने देने का वादा कर दिया था कि आप वहां पर व्यापार कर सकते हैं। ये वाला प्रांत तो दे ही दिया था और ये वाला जो जगह है ये भी देने का वादा बहादुर शाह ने कर दिया था कि ठीक है आप आपको भी दे। लेकिन जब 1536 में यहां से हुमायूं वापस चला गया तो दोनों के संबंध जो हैं, पुर्तगालियों के और बहादुर शाह के जो संबंध हैं, इनमें दरार पड़नी शुरू हो गई। बहादुर शाह, इन दोनों के संबंधों में दरार जो है वो पड़नी शुरू हो गई और बहादुर शाह जो है वो आ, कह सकते हैं कि विभाजन कर देना चाहता था, इस संबंध को अलग अलग कर देना चाहता था, काम खत्म, अपना अपना काम करिए, ऐसा वाला व्यवहार रखना चाहता था। लेकिन जो विवाद यहां पर शुरू हुआ, इस विवाद को दोनों ने बाद में यह सोचा कि बातचीत करके निपटाया जाए, इसलिए वार्ता तय हुई और पुर्तगालियों ने बहादुर शाह से बातचीत करने के लिए उन्हें पुर्तगाली जहाज पर बुलाया। पुर्तगाली जहाज पर बुलाया। किस काम के लिए बुलाया? बातचीत करने के लिए। और वहीं पर इस बहादुर शाह की क्या कर दी गई? हत्या कर दी गई। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं कि एक कूटनीतिक जो काम है वो भी यहां पर हुआ है। तो शुरुआत में इस तरीके से तो संबंध हुए। अब लेकिन अगर हम यहां पर पुर्तगालियों के अकबर के साथ कैसे संबंध थे इसकी चर्चा अगर हम करें तो अकबर की मुलाकात 1772 में गुजरात विजय जब वो करने के लिए गया था, 1572 में, 1572 में जब वो गुजरात विजय के लिए निकला था, तब जो है पुर्तगालियों से इसकी मुलाकात हुई थी। कैम्बे, कैम्बे का दौरा करने गया था, गुजरात में कैम्बे जगह है एकदम बेसिन के पास में, कैम्बे, कैम्बे का जब वो दौरा कर रहा था, दौरा के दौरान पुर्तगालियों से इसकी मुलाकात हुई थी अकबर की। तो अकबर की जब मुलाकात पुर्तगालियों से हुई उसके बाद फिर बाद में सूरत में जो पुर्तगाली रिप्रेजेंटेटिव है एंटोनियो कैब्रेल, वो भी इनसे दोबारा दोबारा फिर से अकबर से मुलाकात करने के लिए गया। और इन सब चर्चाओं के दौरान, मुलाकातों के दौरान पुर्तगालियों को यह पता चला कि अकबर जो है वो धर्म के ज्ञान का भूखा है। धर्म के ज्ञान का भूखा मतलब इस समय तक आपको मालूम है ना, धर्म अकबर जो है वो एक नीति लेकर के आया था जिसमें सभी धर्मों की चर्चा होगी, मीमांसा होगी। उसके लिए उसने इबादत खाना भी जो है बनवाना शुरू किया था। इबादत खाना में शुरुआत में मुस्लिम्स थे, बाद में सब पढ़ा होगा ना आप लोगों ने, बाद में इबादत खाना में दूसरे धर्मगुरु भी आते थे डिबेट करने के लिए। तो इन सब चीज़ों के बारे में इन लोगों को जब पता चला तो इन्हें मालूम था कि अकबर एक महान मुगल बादशाह है, और किसी तरीके से उनको यह महसूस होने लगा, क्योंकि अकबर ने इंटरेस्ट दिखाया, तो पुर्तगालियों को महसूस होने लगा कि शायद अकबर के माध्यम से हम तमाम सारे जो इस्लामी हैं उनको ईसाइयत में कन्वर्ट कर सकते हैं, या फिर इतना भी वो उन्होंने सोचना शुरू कर दिया कि अकबर भी हो सकता है ईसाई धर्म में कन्वर्ट हो जाए। तो अकबर की जो धर्म चर्चा में जो रुचि थी, इसी रुचि के कारण अकबर ने एक ईसाई धर्मगुरु को, पादरी को बुलाया, जूलियन परेरा को। जूलियन परेरा, इनको बुलाया और जूलियन परेरा को बुला करके वहां पर जो ईसाई धर्म का जो जो रस है उसको समझने का प्रयास किया, लेकिन जूलियन परेरा संतुष्ट नहीं कर पाए। जो क्वेश्चंस थे अकबर के मन में वो बने रह गए। इसीलिए पंद्रह सौ अठहत्तर में, 1578 में, इसीलिए 1578 में एंटोनियो कैब्रेल दोबारा जो है इनके दरबार में गया, लेकिन एंटोनियो कैब्रेल फिर उनको संतुष्ट नहीं कर पाया। Eighteen, fifteen eighty, fifteen seventy nine में फिर से एक कैंप गया, गोवा के चर्च को वहां, गोवा के चर्च के पादरियों को वहां से बुलाया गया। गोवा के चर्च के दो पादरी जो है फिर 1580 में आए, जिनका नाम था रोतक्लेफो एक्वाविवा और एंटोनियो मानसरेट। इन दोनों को बुलाया गया, इन दोनों ने धर्म का ज्ञान दिया, लेकिन अकबर संतुष्ट नहीं हुआ। उसके बाद 1590 में, 1590 और इसके अलावा पंद्रह सौ पंचानवे में, पांच साल बाद पंद्रह सौ पंचानवे में दो बार फिर से दल आए, फिर अकबर नहीं संतुष्ट हुआ। तो बार बार ये जो दल हैं ये बुलाए जा रहे हैं, लेकिन अकबर को वो संतुष्ट नहीं कर पा रहे हैं। तो क्या कारण है कि वो अकबर को संतुष्ट नहीं कर पा रहे? उसके पीछे कुछ तो कारण होगा। कारण था, कारण क्या था? वास्तविक रूप में अगर देखा जाए, वास्तविक रूप में अगर देखा जाए तो अकबर जो है वो, इसके अलावा इसका जो बेटा है सलीम, जो बाद में जहांगीर के नाम से जाना गया, ये दोनों लोगों को ये बार बार जो टूर हो रहा है, इस टूर से पुर्तगालियों को ये समझ में आ रहा है कि शायद ये धर्म में विश्वास रख रहा है, लेकिन ये धर्म में विश्वास नहीं रख रहा है।
कुछ दूसरी सोच है। दूसरी सोच ये थी कि अकबर जो था वो पुर्तगाली बंदूक पाना चाहता था, क्योंकि इसके अपने कुछ कुछ असमंजस के कारण थे जिनसे निपटने के लिए पुर्तगाली जो शस्त्र हैं उसकी जरूरत इसको पड़ रही थी। वो इसलिए एक तरीके से अगर देखा जाए तो सैन्य सहायता को टटोलने का प्रयास किया जा रहा था इसमें, पुर्तगालियों से सैन्य सहायता को टटोलने का प्रयास किया जा रहा था। बार बार उनको लग रहा था कि धर्म प्रचार हो रहा है, हुगली वगैरह भी अकबर ने दे दिया था तो इन्हें लगा था कि बड़ा ईजी है। सलीम जो है वो इंटरेस्टेड इसलिए था कि वो अकबर से विद्रोह करना चाहता था, अकबर से अकबर से विद्रोह करना चाहता था और इस विद्रोह के लिए उसको पुर्तगालियों का साथ चाहिए था, पुर्तगालियों का साथ चाहिए था। ठीक है, तो अब यहां पर हमको यही ध्यान रखना है कि दोनों जो हैं अपने अपने हित के कारण जो है वो पुर्तगालियों का, पुर्तगालियों में इंटरेस्ट दिखा रहे थे, उसके उनके जो धर्म थे उसमें जो है वो इंटरेस्ट दिखा रहे थे। ठीक है, जहांगीर जो है वो आगे चल करके एक पुर्तगाली गुरु हैं जिनका नाम है जुइसेट, जुइसेट को के साथ में काफी अच्छे संपर्क रखता है। लेकिन जब अकबर की मृत्यु के बाद जहांगीर इस तरीके के संपर्क जब ज्यादा साधने शुरू कर देते हैं तो जो मुस्लिम जनता है वो सलीम से थोड़ी नाखुश नजर आती है। और सलीम तो पहले ही अपने पिता के समय में आपको मालूम है कि उतना ज़्यादा उनको जो एक शहजादे के रूप में जो रिस्पॉन्स मिलना चाहिए था वो नहीं मिलता था, तो वो नहीं चाहता था कि किसी तरीके से कोई गलती हो, तो उसने संबंध जो है वो तोड़ लिए ईसाई धर्मगुरु से। लेकिन तकरीबन 1506 में 1606 में फिर से एक बार जो है वो उनके बीच में संबंध स्थापित होने शुरू हुए, यानी कि तमाम सारे जो आ, कह सकते हैं साथ हैं वो लेना शुरू कर दिया। लाहौर में इसने लाहौर में इसने जो ईसाई जो लोग हैं उनके लिए गिरजाघर की स्थापना करने का, गिरजाघर स्थापित करने का उसने जो है परमिशन दे दिया, अनुमति दे दी कि भाई तुम गिरजाघर स्थापित कर लो। इसके अलावा तकरीबन आगे चल करके जो मध्य प्रांत का जो हिस्सा है 1608 के आसपास, मध्य प्रांत का जो हिस्सा है जिसको आप आगरा कहते हैं, आगरा, आगरा में तमाम सारे जो गिरजाघर हैं उसको इस्टेब्लिश करने की परमिशन दी गई। वहां से जो ईसाइयों की जो जिसको बोलते हैं जुलूस वगैरह जो है निकालने की, धर्म प्रचार करने की, धर्मांतरण करने की जो परमिशंस हैं वो देनी शुरू कर दी गई। और इन सभी क्रम में जो खजाना था, राजकोष जो हुआ करता था खजाना, उस खजाने से खर्चे भी किए जाने लगे। तो ये सब जो है धीरे धीरे करके भारत में यूरोपियों और इनके जो निकटता है वो रिप्रेजेंट करना शुरू कर देते हैं। लेकिन।
आपको मालूम है कि इतना सब कुछ होने के बावजूद भी पुर्तगाली जो हैं वो भारत में कंटिन्यू नहीं कर पाए, उनको पराजित कर दिया, उनको समाप्त कर दिया या उनके वर्चस्व को खत्म कर दिया एक तरीके से आगे चल करके ब्रिटिशर्स ने। तो ऐसे क्या कारण थे कि इनका पतन हो गया, किन वजहों से पुर्तगालियों का पतन हुआ? यदि अगर हम इस पे चर्चा करें तो ये इनकी खुद के ही कारण थे जिसकी वजह से इनका पतन हुआ था। और उन कारणों में एक तो यही है कि पुर्तगाल के जो शासक थे वो पुर्तगाली व्यापारियों पर अत्यधिक नियंत्रण रखते थे, तो यहाँ के जो व्यापारी हैं वो खुल के व्यापार नहीं कर पाते थे। दूसरा, यहाँ के व्यापारी सिर्फ व्यापार करने ही आए थे, उनको केवल मुनाफे से मतलब था, अपने व्यापारिक जो राज्य हैं, जो रास्ते हैं उन पे कब्जा करने से ही मतलब था। उनके पास में अवसर था कि वो यहाँ के प्रशासनिक नीतियों में इंटरफेयर कर पाए, लेकिन उतनी हद तक वो इंटरफेयर कर नहीं पाए, असफल रहे। उसके अलावा अगर हम देखें तो ये धर्मांध थे, धर्मांध थे। धर्मांध का मतलब धर्म में बहुत अंधे थे, और इसीलिए ये धार्मिक अत्याचार भी बहुत करते थे अन्य धर्मों के के ऊपर। धार्मिक जो अत्याचार है वो बहुत करते थे। जोर जबरदस्ती दे करके ईसाइयत में दूसरे धर्म के लोगों का कन्वर्जन करने का प्रयास करते थे। तो इसकी वजह से तमाम सारे जो लोग थे उनके साथ इनके सही संबंध स्थापित नहीं हो पाए। इसके अलावा अभी-अभी ब्राजील की खोज की गई थी, ब्राजील की खोज की गई थी, और जब ब्राजील की खोज हुई तो ब्राजील जो है थोड़ा इनके निकट बैठा, इसलिए इससे व्यापार जो है इन्होंने थोड़े ज्यादा करने शुरू कर दिए, और परिणामतः जो भारत है, भारत पर इस, इनकी जो पकड़ थी वो कमजोर हो गई, क्योंकि यहां पर उन्होंने ध्यान देना थोड़ा कम कर दिया। वो यहां के व्यापारिक मार्गों को ठीक तरीके से, जितना ठीक तरीके से इनके पास अवसर था उतना ठीक तरीके से उसको रीड नहीं कर पाए, उतना ठीक तरीके से समझ नहीं पाए। और सबसे बड़ी बात यह है कि इनकी व्यापारिक जो नीति थी, इनकी जो व्यापारिक नीति थी, व्यापारिक नीति, उसमें सबसे बड़ा हिस्सा जो था वो लूटमार का था। लूटमार, डकैती, इन सब चीजों से भरे पड़े थे। तो वास्तविक रूप में प्रशासनिक अधिकारी के तौर पर थे ही नहीं, इन्हें प्रशासन करना ठीक तरीके से आता ही नहीं था। तो ये वो तमाम सारे कारण थे जिसकी वजह से अंततः जो है अवसर मिला ब्रिटिशर्स को इनको हटाने का। और बाद में ये जो है दक्षिणी पूर्वी जो हिस्से हैं, दक्षिणी पूर्वी एशिया के जो प्रांत हैं, वहीं तक ये व्यापार के लिए सीमित रह गए और भारतीय भूभाग पर और भारतीय व्यापारिक मार्गों पर आगे चल करके ब्रिटिशर्स का जो है वो कब्जा हो गया। तो इस तरीके से आपको ये समझ में आया कि पुर्तगाली बड़ी तेजी से आकर के यहाँ के यहाँ अपने आप को फैलाते हैं, लेकिन जब बारी आती है अपने प्रशासन को राज अपने प्रशासन का राजनीतिकरण करने की जब बारी आती है तो ये उसका राजनीतिकरण नहीं कर पाते हैं। ये भारतीय राजाओं के साथ अच्छे संबंध स्थापित नहीं कर पाते हैं, क्योंकि शुरुआत में जब ये आए तो उसके काफी लंबे समय बाद जो है मजबूत शक्तियां जैसे फ्रांसीसी और ब्रिटिशर्स यहां पर आए, तो एक लंबा समय इनको भारत में व्यापार करने का जरूर मिला, लेकिन उस लंबे समय को इन्होंने बहुत अच्छी तरीके से जो भुनाया जाना चाहिए था, जैसा ब्रिटिशर्स और फ्रांसीसियों ने भुनाने का प्रयास किया, वैसा प्रयास ही नहीं कर पाए। भारत आगे चल करके संभवतः या तो फ्रांसीसियों का गुलाम बनता या तो ब्रिटिशर्स का बना। ब्रिटिशर्स के नहीं होते तो शायद फ्रांसीसी हम पे राज कर रहे होते, क्योंकि लगभग एक जैसी सोच देखने को वहां पर मिलती है। पर पुर्तगाली तो नहीं कर पाते, क्योंकि ये सिर्फ व्यापार करने आए थे, ये व्यापार से आगे नहीं बढ़ पाते। तो इस तरीके से हमको ये समझ में आता है कि जो पुर्तगाली हैं वो यूरोपियों के भारत के आगमन के रास्ते खोल देते हैं। अच्छा, उधर भी एक पॉइंट ये है कि स्पेन और पुर्तगाल का ब्रिटिशर्स के साथ में वहां पर कंट्रोवर्सी चलना शुरू होता है, तो वो उसमें ही बिजी हो जाते हैं। वहां पर अंग्रेज जो है इनके ऊपर हावी होना शुरू हो जाते हैं शुरुआत में, और फिर जो इनके जो जो कह सकते हैं कि जहाज निर्माण की जो टेक्नोलॉजी है उसके ऊपर भी इसका प्रभाव पड़ जाता है, तो वहां से भी ब्रिटिशर्स इनके ऊपर हावी हैं। तो ये भी एक कारण है जिसकी वजह से ये पराजित होते हैं आगे चल करके, और ब्रिटिशर्स जो है वो स्ट्रांग होते हैं। इन्हें उन नए रास्तों को खोजने की खास जरूरत नहीं पड़ी, क्योंकि पुर्तगाली इनके लिए वो रास्ते पहले ही खोज चुके थे, तो उनको उन चीज़ों पर तेजी से काम करने का अवसर भी मिलता है, क्योंकि पुर्तगाली तमाम सारे सामान को लेकर के भारत आते थे और एक बड़े मुनाफे को लेकर के वहां पर अमीर होते जा रहे थे, तो उस मुनाफे में ये ब्रिटिशर्स भी अपनी हिस्सेदारी चाहते थे, इसलिए वो तेजी से यहाँ व्यापार करने आए। ये फ्रांसीसी यहाँ इसलिए व्यापार करने आए कि भाई तुम ही केवल लाभ क्यों उठाओ नई जगह का, हम भी उठाएंगे। ये वो वजहें हैं जिनकी वजह से आफ्टर ऑल इन पुर्तगालियों का भारत में दमन हो गया, अंत हो गया। इसके बाद डच वगैरह कैसे आए, हॉलैंड पोलैंड के लोग कैसे यहां पर आए, कैसे फ्रांसीसीज आए, कैसे ब्रिटिशर्स आए, इन परिप्रेक्ष्यों पर हम और चर्चा करेंगे और इसका अंत करेंगे इस आधार पर कि अंततः फ्रांसीसी और ब्रिटिशर्स जो हैं वो कैसे एक दूसरे से लड़े झगड़े और कैसे उसमें से ब्रिटिशर्स जीते। और जिस समय फ्रांसीसी और ब्रिटिशर्स भारत में लड़ झगड़ रहे थे उस समय भारतीय राज्यों की सिचुएशन क्या थी, जैसे पुर्तगालियों के समय में हमने समझी, वैसे उस समय और ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है भारतीय राज्यों को समझना, तो हम उसके बारे में भी समझेंगे। ये हम अगले एपिसोड में समझेंगे।
आज के एपिसोड में फिलहाल इतना ही। धीरे धीरे हम आगे बढ़ रहे हैं इस पर्टिकुलर यूनिट के अध्याय के अंत की ओर। आशा करते हैं कि आज की भी चीजें आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ में आई होंगी, आपने चीज़ों को अच्छी तरीके से जाना समझा होगा। और इन चीज़ों को यदि अगर आप पीडीएफ के फॉर्मेट में प्राप्त करना चाहते हैं तो आप हमारे साथ इस टेलीग्राम ग्रुप पर जुड़ सकते हैं और यहाँ से पीडीएफ को प्राप्त कर सकते हैं। पीडीएफ के माध्यम से और जो ये वीडियो है इसके रिवीजन के माध्यम से तारतम्यता बनाते हुए आप अपने नोट्स का प्रिपरेशन कीजिए, क्योंकि ये नोट्स यदि अगर एक बार आपके बन जाएंगे तो फिर आगे अनवरत आपके लिए काम आएंगे, प्री मेंस वगैरह सबके लिए। तो इस चीज़ का ध्यान में रखते हुए, इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए आप अपनी चीज़ों को आगे बढ़ाइए। आज की सभा में फिलहाल इतना ही, मुलाकात करेंगे अगली सभा में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS हिंदी।